Hello dear students, welcome to ATP Star. Myself Dr. Rajiv Mishra and guys I hope कि आप लोगों की neet की प्रिपरेशन बहुत अच्छे से चल रही होगी। तो Guys आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जैसा कि आप सभी को पता है कि NMC ने एक गाइडलाइन जारी की थी, एक मेमोरेंडम आया था रिसेंटली थर्ड फेब को। उसके अंदर उन्होंने ये बोला था कि जो प्राइवेट कॉलेजेस हैं और Deemed Universities हैं उनके अंदर जो 50% सीट्स है वहां पर फी क्या रहेगी, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के इक्विवेलेंट रहेगी। तो बच्चों सबसे पहले बात करते हैं कि क्यों हर एक neet aspirant जो है वो एक गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के अंदर mbbs करना चाहता है। तो उसका दो इंपॉर्टेंट फैक्टर है बच्चों। एक सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि वहां पर आपको एजुकेशन रिलेटिवली अच्छे लेवल पे मिलता है, पेशेंट फ्लो वगैरह ज्यादा रहता है, तो इसीलिए कहीं ना कहीं बेनिफिट मिलता है, आप वहां पर से अच्छे डॉक्टर बन के निकलते हो। और दूसरा बहुत बड़ा जो फैक्टर है बच्चों वो ये है कि गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस जो है उनकी फी रिलेटिवली काफी कम है। यदि हम प्राइवेट कॉलेजेस की फीस से कंपेयर करें तो बहुत बड़ा डिफरेंस है। इसी वजह से बहुत सारे स्टूडेंट जो है वो चाहकर भी यदि प्राइवेट से mbbs करना चाहें तो प्राइवेट कॉलेजेस से mbbs नहीं कर पाते। तो गवर्नमेंट की तरफ से ये एक बहुत अच्छा डिसीजन आया आ, उन स्टूडेंट के लिए जो mbbs करना चाहते हैं, यानी आप में से वो स्टूडेंट जो आ, कई स्टूडेंट जो बॉर्डर लाइन पे अटके हुए थे उन लोगों के लिए तो काफ़ी सहूलियत हो जाएगी कि मेरिट के बेसिस पे वो गवर्नमेंट कॉलेज में भी सीट ले सकते हैं जहां पर उन्हें फी कम लगेगी और उनका mbbs करने का सपना जो है वो पूरा हो पाएगा। थोड़ा सा और डिटेल में जाते हैं बच्चों कि भले ही आपको दिख रहा है कि हाँ सीट्स जो है वो बढ़ जाएगी, लेकिन बच्चों ये बात ध्यान रखना, train hard and win easy. आपके लिए ट्रेनिंग वाला पार्ट जो है, यानी आप जो अपनी प्रिपरेशन कर रहे हैं वो हमेशा बहुत अच्छे लेवल का रहना चाहिए, बहुत हाई लेवल का होना चाहिए, ताकि आपके लिए जीत जो है वो आसान रहे। तो ये बात नहीं भूलनी है, यानी कि कुछ स्टूडेंट ऐसे भी हो सकते हैं कि जो सोचें कि अच्छा अब सीट्स बढ़ गई है, अब मेरा टारगेट जो है वो कम हो जाएगा या मेरे को कम टारगेट लेकर के उसे अचीव करना है, तो बच्चों फिर से कहानी वहीं रह जाएगी। तो आपको क्या टारगेट लेकर के चलना है, आपको क्या करना है, उसके बारे में ही मैं आपको बताने वाला हूँ बच्चों। सबसे पहले बात कि यदि हम बात करें कि ओवरऑल सीट्स जो है, mbbs सीट्स जो है वो कितनी है, टोटल mbbs सीट्स की यदि मैं बात करूँ तो अराउंड नाइन्टी थाउजेंड के आसपास है, एटी एट थाउजेंड से ऊपर है। नाइन्टी थाउजेंड के आसपास mbbs सीट्स जो हैं वो अभी हैं। अब इसके अंदर प्राइवेट कॉलेजेस और गवर्नमेंट कॉलेजेस की सीट्स की यदि मैं बात करूं तो अराउंड फोर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास जो है, फोर्टी थ्री थाउजेंड के आसपास जो है वो uh, किसकी सीट्स है, गवर्नमेंट कॉलेजेस की, और लगभग इतनी ही आप मान के चलो किसके लिए, प्राइवेट कॉलेजेस के लिए। ठीक है, तो तो इतनी सीट्स हैं। अब यहाँ पर यदि प्राइवेट कॉलेजेस के अंदर और Deemed University के अंदर यदि आपको 50% सीट जो है वो मिल जाए, किसके लिए मिल जाए आपको, उस पर फी जो है वो गवर्नमेंट कॉलेज के बराबर ही यदि लगता है तो कितना हो जाएगा बच्चों? मुझे लगता है ये 45,000 का 50% अराउंड 23-24,000 के आसपास आपका फी, आपका जो सीट्स जो है वो क्या हो जाएगा, एड ऑन हो जाएगा। यानी अब आप इन सीट्स पे भी एडमिशन ले सकते हो, जो कि एक बहुत बड़ा नंबर है। तो बच्चों यहाँ पर एक सीधे सीधे हमको देखने को मिल रहा है एक बहुत ही बड़ा बेनिफिट कि यदि इस रूल के अकॉर्डिंग यदि फी जो है वो कम हो जाती है तो क्या होगा, तो सीधे सीधे इतने सीट्स के लिए और कैंडिडेट जो हैं जो कि बहुत ज़्यादा अमाउंट पे करके एडमिशन ले पा रहे थे, उनको कहीं ना कहीं काफ़ी हद तक सहूलियत मिल जाएगी। बाहर से प्राइवेट कॉलेजेस से mbbs करने चले जाते हैं, उन लोगों को बहुत बेनिफिट मिल जाएगा, ठीक है। तो ये बेनिफिट होगा। लेकिन बच्चों ये ओवरऑल सीट्स हैं, ये सीट जो आप देख रहे हो ये ओवरऑल है, इसके अंदर भी वही रिजर्वेशन वगैरह वो सारी चीज़ें चलेगी। तो यदि मैं जनरल कैटेगरी के लिए, अनरिजर्व कैटेगरी के लिए मान के चलूँ तो इसके अंदर अराउंड आप मान के चलो 10 से बारह हज़ार जो है वो सीट जो है वो रहेंगी किन के लिए, जनरल के लिए, अनरिजर्व के लिए। इतनी सीट जो है वो किसके लिए रहेगी, ये रहेगी अनरिजर्व कैटेगरी के लिए। अब यदि 10,000 सीट अनरिजर्व कैटेगरी के लिए एक्स्ट्रा हो जाती है, यानी जहां तक आपके मार्क्स आते हैं या रैंक आती है तो आपको एडमिशन मिल जाएगा। वो क्या हो जाएगा, अभी लगभग मान के चलो कि 20,000 की रैंक जिसकी आती है, 20,000 ऑल इंडिया की बात कर रहा हूँ, यदि ऑल इंडिया कोटा से जो आ, सीट्स मिलते हैं तो यदि 20,000 के आसपास तक इस साल उम्मीद है कि मॉपअप राउंड तक कॉलेजेस जो है वो मिल जाएंगे, तो 10,000 सीट जो है वो और बढ़ जा रही है। इसका मतलब आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि यदि आपकी रैंक कितनी आ जाए, आपकी रैंक जो है वो अराउंड 35,000 तक भी आ जाती है तो भी आपको आपको आराम से प्राइवेट कॉलेजेस में वो फी जो आप अफोर्ड कर सकते हो उसके ऊपर कॉलेज जो है वो मिल जाएगा। यानी 35,000 जो है वहां तक की रैंक जो है उस पर आपको कॉलेज मिल जाएगा। अब ये 35,000 रैंक जो है वो कितने मार्क्स तक आ जाते हैं, यदि हम इस बार की बात करें बच्चों तो 570 575 मार्क्स तक ये रैंक जो है वो आ जाती है, ठीक है। तो इसका मतलब कहीं ना कहीं वो स्टूडेंट जो बिल्कुल बॉर्डर लाइन पर रह रहे थे उनके लिए तो ये बेनिफिशियल होगा ही। तो बच्चों लेकिन इसमें एक और भी इंपॉर्टेंट बात क्या है कि अभी तक गवर्नमेंट की तरफ से ऑफिशियल एक पूरी इंफॉर्मेशन नहीं आई है कि कब से ये लागू होगा, कौन से ईयर से भाई ये लागू करना है। उन्होंने एक ऑफिस मेमोरेंडम जो है वो तो जारी कर दिया, लेकिन कब से लागू होगा, ऑब्वियसली 2021 का जो एग्जाम हुआ है, जो काउंसलिंग अभी चल रही है, उसमें तो ये लागू नहीं होगा। फिर कब से होगा? हो सकता है कि 2022 वाले स्टूडेंट्स जो हैं उनको ये बेनिफिट मिले। तो जो भी neet 2022 के लिए प्रिपेयर करें बच्चों, वो लोग जी जान लगा दो, आपके लिए एक बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी जो है वो सामने आ रही है। और वो स्टूडेंट जो neet 2023 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए भी एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। और उनके लिए तो डेफिनेटली ये जो स्कीम है वो लागू होगा ही होगा, यानी उनके लिए तो फाइनली मान के चलो कि उन्हें तो इसका बेनिफिट मिलने ही वाला है। तो स्टूडेंट यदि आप neet 2023 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं और अभी तक भी आपने कहीं ज्वाइन नहीं किया तो आप ATP STAR पे ज्वाइन कर सकते हैं, हम लोगों के साथ पढ़ सकते हैं बच्चों। अर्ली ग्लेडिएटर बैच जो है वो हमारा रिसेंटली स्टार्ट हुआ है, आप इस बैच में एनरोल कर सकते हैं। और यदि इस बैच में एनरोल करना चाहते हैं तो बच्चों डिटेल जो है वो डिस्क्रिप्शन में एक गूगल फॉर्म, एक फॉर्म दिया हुआ है, उस फॉर्म को आप फिल कर दो। उसके बाद में हम आपसे शेयर करेंगे, हमारी टीम जो है वो आपको कॉल करके सारी डिटेल्स जो है वो समझा देंगी, ठीक है बच्चों। तो मुझे लगता है कि आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपॉर्चुनिटी है, इस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करना है। लेकिन ध्यान रखना है बच्चों कि यदि आप पढ़ाई अच्छे से करेंगे, आप अपने आप को ट्रेन हार्ड करेंगे, तभी जाकर के आपको कोई भी बेनिफिट मिलेगा और आपके लिए विन जो है वो इजी होगा। तो बच्चों एकदम जी जान लगा के मन लगा के पढ़ना है, और कैसे पढ़ना है, कैसे पढ़ाई करनी है, आगे ऐसी स्ट्रेटेजीज और कंटेंट के साथ में हम लोग मिलते रहेंगे। All the best, bye bye.